इपी जी पाट सालायाम भाउताम समेशाम श्वागतम अहम अश्मी जवाहर लालह अहम श्री लाल बाहदुर शास्त्री राष्ट्री संस्कृत विद्या पीठे सर्वदर्शन विभागे साहाय काचार्य पदे नियुक्तोष्मी अश्याम पाट सालायाम अध्य वयम न्याय दर्शन साहित्यस्य उद्भवाह विकासस्च इति विश्यम अधिक्रित्य पठामह तत्र आदव प्रस्तावना प्रस्तुयते भारती दर्शनेशु सड आस्तिक दर्शनानी त्रीनी चा नास्तिक दर्शनानी संती आस्तिक दर्शनानी तावत सांक्य योग न्याय वैशेशिक तूर मीमांसा उत्तर मीमांसा संती नास्तिक दर्शनानी चार्वाग जेन बाउध दर्शनानी थी भार्ती दर्शन परंपरायाम न्याय दर्शनस्य परंपरा अत्यंतमेव सम्रिद्धा विशालाच अवर्तते नकेवलं जीवस्य जगतह इश्वरस्य अवधारणाम अन्वेष्टुम दर्शनमिदं जिग्यास्यते अपितु इतर दर्शना धेत्रिभी पदार्था नाम स्प कि質 प्रतिपत्य एर्धं नियाय दर्शनम अवलंभ्यति。 कथम इदम दर्शनम गोतम प्रवृती गंगेश पूर्वम यावत प्राचीन न्याय परंपरा गंगेश प्रभृती नूतनत्वेन नभ्य न्याय रूपेन परिणमिता भूत इत्येशा विकाश परंपरा नूनमेव विचारनिया अस्याह परंपरायाह प्राकाले प्रमे प्रधानत्वम नूतनकाले चा प्रमान प्रधानत्वम कथम समपध्यत इत्यादी जिग्याशा विशयाह अत्र विचारनियाह वर्तंते अश्य दर्शनस्य नूतन शैली अपी विशिष्टा वर्तते अतह अत्र अश्य विशिष्ट दर्शनस्य उद्भाव विकाश विशैनी विचारना प्रवर्तते नियाय सब्दस्य विद्पत्ती ही नियते विवक्षितार्था अनेन इती नियायाह अर्थात येन गे तत्वानाम ज्यानम सब्दानाम वाक्यानाम वा निश्चितार्था वोधास्यात तन्यायाह यद्यपी वैदिक पदानाम उच्चारणाम अपी नियाय पदेन ब्यविरियते कौटिल्या चतुर्दस विद्याशु अन्विक्षिकी विद्यायाह परिगणनम करोती त्रई वार्ता दन्यनीति ही चतुर्थियम अन्विक्षिकी मता पुनस्च दर्षन सास्त्रेशु अपी लोकायत सांके योग अन्विक्षिकी नाम चतुर्दस नाम दर्षनानाम उल्लेखा द्रिश्यते अता एव शंभावता हा कौट्टिल्य कालम हीशापूर त्रिशतम वर्षम यावत नियाय सूत्रस्यरचना नासीदिति प्रतियते परंतु आचार्य वात्षायन हा साक्षात वदती सेयम अन्विक्षिकी नियाय विद्यति अतेव वक्तुम सक्यते नियाय सास्त्रम एव अन्विक्षिकी विद्या पदेन ब्यवारे प्रचलितः आशीद नियाय सास्त्रस्य प्रारंभा महार्शिग उतमस्य नियाय सूत्रादेव स्विक्रियते प्राक्तनेशु नियाय ग्रंथेशु नियाय सास्त्रिय शिद्धान्ता नाम प्रतिपादनम संप्रत्यपी विशद रूपेण पर्तते तत्र तरक्सास्त्रस्य वास्तविकं स्वरूपं किमिती स्पष्टतया नैव वक्तुम सक्यते बौधतर्शन अस्य प्रकरण ग्रंथेशु प्राचीन तर्क सास्त्रम आस्तिक सिद्धांता नाम खंडन रूपेण उपलभ्यते बुद्धास्य शमयाह द्वर्तते सष्ट सताब्दी इशापूर्व अस्मिन नेवकाल खंडे गउतमेन न्यायशूत्रशय प्रणयनम् कृतम अस्यय न्यायशूत्रशय अपरम नाम तर्क सास्त्रम पी बर्तते प्राचीन ग्रंथेशु कुत्रचित न्याय सूत्रस्य करता महर्षि गुतमह, क्वचित चा अक्षपादा उच्यते, तर्क सास्त्रस्य अस्तित्वं भगवता बुद्ध स्य उत्पत्ते हे प्रागपी आसी दिती केचन बदनती। तर्क सास्त्रस्य अस्य अनेकाह प्राचीन संग्यावर्तंते, तथा ही आन्विक्ष की हेतु सास्त्रम, हेतु विद्या, तर्क सास्त्रम, तर्क विद्या, वाद विद्या, प्रमान सास्त्रम इत्यादीन। यद्यपी न्याय सास्त्रस्य रचना कदा जाता इति निर्णया क्लिष्टाह तथा पी इसापूर सश्ट सताब दीताह इसापूर पंचं सताब दिम्यावत विदुसांभी प्रतिपत्ति ही वर्तते न्याय सुत्रस्य परवर्ति विद्यमान साहित्यम वर्तते आचार्य वात्स्यायन अस्य वात्स्यायन भास्यम न्याय भास्यों परी उद्योत्करह न्याय वार्तिक नामकं टीकाम लिखित्वान तत्र न्याय सास्त्रे प्रमेया नाम सम्यक प्रत्पादनम वर्तते उद्योत्करस्यकालाह पंचम सस्थ सताब्दी स्विक्रियते। अश्मिन ग्रंथे नियाय सास्त्रस्य व्यवस्थितम स्वरूपम उपलभ्यते। नियाय सूत्रानंतरम उपलभ्ध साहित्येशु नियाय भास्य इस्थानम सर्व प्रत्मम वर्तते। आश्य नियाय भास्य से करता वर्तते आचार्य वात्सयायना। नियाय भास्य कारस्य आचार्य वात्सयायन से प्राचीन नियाय परंपरायां मात्तो पूर्णम इस्थानम भिदते। वात्सयायन भास्य से प्रतमाध्याय नैके साम वात्तिक ग्रंथानाम उद्धरणम प्राप्यते अनेर सिध्यती यत वात्सयायन भास्य से प्रागपी नियाय सूत्रस्य व्याख्या ग्रंथा आशित स संप्रती अनुपलभ्धा वर्तते। आचार्य वात्स्यायन कृत भाश्यों परी नईकाहटी का ग्रंथाह रचिताह संती भाश्यकारह स्वयमेव वदती यो अक्षपादम व्रिशिम नियायह प्रत्यभाग वदताम वरह तस्य वात्स्यायन इदंभाश्य जातम अवर्तयत वार्तिक कारोपी वदती यदक्षपाद प्रतिभो भाश्यम वात्सयायन जगव अकारी महतस्तश्य वारत द्वाजे न वार्तिकम नियाय भाश्य कुत्रचित श्थलेशु नियाय सूत्राणाम विविधा व्याख्याद रिश्यते तत्र भाश्यकारस्य कुत्रस्वारस्यम वर्तते इती संसयो जायते तथा पी एकम नियाय संप्रदायानु कोलं व्याख्यानम दुतियम चा समान तंत्रम अभिलक्षे कृतं व्याख्यानम प्रतिभाती अश्य वात्स्यायन अश्य समय हा वर्तते व्यतिय सताब्दी वात्स्यायन भाश्यस्य दिंग्नागादय हा परिवर्तिन आचार्या हा सयुप्तिकं खंडनम कृतं परिनामत हा उद्योत करहा नियाय भाश्यो परी नियाय वार्तिक नामकस्यतिका ग्रंथ से प्रणयनम कृ नियाए शास्त्राश्य प्रमेयाणां परिज्ञानाय अत्य अन्तमेव उपादेय हा वर्तते असमिन वार्तिके आचार्य यह उद्द्योत करयी नकेवलं नियावाश्यứ दुरूह रास्यानामुद घाटनम कृतम अपितु बाउधानाम मतानाम अपि निराकरणम कृतम। मंगलाचरने तत्र वदत युद्योत करह कुतार्किक ज्ञान निबृत्ति हेतु हु। अर्थात कुतार्किका नाम निबृत्तय एव अयंग्रंथा मया प्रणीता तत्र वार्तिकस्या लक्षणम किम किति जिग्यासायाम। उक्ता नुक्त द्विरुक्त विश्यानां विश्त्रत विवेचनेन सास्त्रे निर्दिष्टस्य वार्तिकस्य लक्षणं अत्र समन्वयो भवति तथा ही वार्तिकस्य लक्षणं कीम इती जिग्यासायां उच्यते उक्ता नुक्त दुरुक्ता नाम चिंता यत्र प्रवर्तते तम ग्रंथम वार्तिकं प्राहु वार्तिकज्याह मनीशिनह वार्द नियायश्य विपस्चितार्था व्याख्यायां सांत रक्षितेन भाविविक्त भाविवेक नामकस्य नियायभास्यस्य व्याख्यायाह उलेखा वर्तते अत्रापी दिंग्नांग मतश्य खंड़नमं दिश्यते उध्योत करस्य नियायवार्तिका अनंत्रम अपि बावध्धा नाम गतिही नावरुथा फलतहा सर्वतंत्र स्वतंत्र नामना प्रसिधा आचार्यहा वाचास्पति मिश्रहा न्याय वार्तिको परी न्याय वार्तिक तात्परे ठीकां प्रणीतवां यम न्याय वार्तिक तात्परे ठीका न्याय सास्त्रस्य अत्यंत मेव महत्य पूर्णा ठीका वर्तते आचार्य वाचास्पति मिश्रस्य समयह नवं सताब्दी इति स्विक्रियते अने आठीके आ एव आचार्य मिश्रह तात्परे आचार्य इतिनामना प्रसिद्धा जाता हा। एवम एव न्याय दर्शनस्तिक छेत्रे एते सामेव न्याय सूची निबंधन नामका ग्रन्थोपी प्रसिद्धा वर्तते। आचार्य उदयनह परिशुद्धव परिशुद्धी आचार्य वाचस्पति मिश्रकृत न्याय वार्तिक तात्परे टीकायाह व्याख्या ग्रन्थाह वर्तते। तत्र परिशुद्धव आचार्य उदयनह आचार्य मिश्रस्य प्रसस्तव उक्तवान यत गुरुत्रिलोचन आचार्येन प्राप्तरसायनह उद्ध्योत करस्य अति ब्रिद्धाम मानीं पुनर जीवन श्यप्रयाशा कृतहा अनेन आचार्येन नाम वाचस्पति मिश्रेन तथा ही उद्ध्योत कर कालोही अमूशाम यववनं तच्च काल परिपाक वशात गलितमिव किम्नामत्र तिलोचन गुरोहो सकासात उपदेशर सायनमा साधित अमूशाम पुनर नवी भावाय दियते इती युज्यते इती परशुद्धाव उक्तम बरतते आचार्य जेंत भटोपी न्याय मंजरी नाम के महत्तुपूर्णे ग्रंथे न्याय सूत्रस्य कत्पै सूत्राणाम व्याख्यानम कृतवान न्याय मंजरी जेंत भटोपी न्याय मंजरी जेंत भटोपी न्याय मंजरी नाम के महत्त्य पूर्णे ग्रंथे अनेन अश्य बैद पूत्रकारागम अनुसरता नुझ्यता भाष्य भूमिम अस्मिन ग्रंथे चार्वाक बाउध मीमांसा बेदांत दर्शनाना अत्यंतमेव वैद्धुष्य पूर्णेन तरकेन खंडनम कृतवान आचार्य जेंत भट्टः अश्य ग्रंथाष्य प्रसस्तव आचार्याह वरं अंति न्यायव सधिवनेभ्यो यमाहितो परमोरशह इदमन्विक्षि की छीरान नवनीतमि उद्रितम अंते पुनाह उच्यते वादेशु आप्त जयो जेयंत इति यह ख्याता सताम ग्रणी अन्वर्थो नव वृत्तिकार इतियं शंसंति नामना बुधाह आचार्य जेयंत भट्टाश्य अन्येपी दोव महत्तु पूर्णव ग्रंथव वर्तेते नवम सताब्द्याम आचार्य भासरवग्यस्य नियाय सारह नियाय भूष्णंचा दोव महत्तु पूर्णव ग्रंथव वर्तेते नियाय सारह नियाय तर्षनस्य एक हा प्रकरण निया भूषनम्ам तश्यायव नियाय सारश्यों परी विराची तह अध्यन्त मेव विशाल काया हो ठीका ग्रन्था वर्त थे यद्यपी एभी ही नियाय धारा तृहा किनचीत परितक स्वतंत्र धारअ newerवहĩततन फल तहा अत्रःउपमान प्रमान नई वश्विक्रितं शटा एत्वा भासा नाम विचारा वेदान्तिवत मोक्षे नित्य सुखस्य अभिव्यक्ति ही स्वी क्रितह वर्तते एभी आचार्याई ही नियाय सूत्रकारों परी अपी कटाक्षा क्रितह तैही उक्तम यत सूत्रकारस्य अभिचारित वचना नाम प्रामान्यम स्वी क्रिते चेत परिख्छा सूत्रा नाम व्यर्थत्वा पत्ति आपत्ति अर्थात अप्रामानिक वचना नाम स्वीकारह नईवकर्तव्यह पुनास्या आचारियह वदति अहम न्याय सास्त्रस्य अभ्याख्यायाम प्रवर्ति तोश्मी वैसेशिकेन सहा मत भेदहा विरोधोवा मत कृते दोशकरह नास्ति तथा पी अश्य मौलिकम चिंतनमेव अश्य प्रसिद्धिये कारणम वरतति अश्य ग्रंथ अश्य प्रसिद्धि एतदर्थमेव जातम यतोही अश्मिन ग्रंथे ग्रंथ करतु हूँ मौलिकम चिंतनम्बरतते अश्य ग्रंथ से उल्लेखा बवधु बिद्वान रत्न कीर्थी करोती अपोह सिद्धी नाम के ग्रंथे अयंग्रंथा वारनसिता प्रकाशिता वर्तते येते ग्रंथाहा प्राचीन न्याय अश्य वर्तनते एवम एव आचार्य उदयनहा किर्णा वल्याम स्री वल्लभाह न्याय लीलावतव राजसेखरेन सड़तर्शंसमुच्य इत्यादी अनेकई विद्वत भी न्याय भूशनस्य उल्लेखाहा कृतह वर्तते न्याय सारस्य अश्टातस व्याख्या ग्रंथाहा नैकास्य उपव्याख्या ग्रंथाहा उपलबधाहा संती अने नईव अस्य ग्रंथकर्तुष्य वैदुष्यम प्रतिष्टितम भवती तथा ही नियाय भूषणं संग्रह वार्तिकं सदार्थ संग्रहा भूषण भूषण नामना अस्य उपव्याख्षापी वर्तते नियाय भास्यस्य नही कासु टीकासु आचार्य वाचस्पते है गुरुहु आचार्य त्रिलोचन हा नियाय मंजरी नामकस्य नियाय भास्यस्य व्याख्या ग्रंथस्य प्रणायनम अकरोत अश्यो लेखा तात्परे टीकायाम प्रत्यक्ष लक्षण सूत्रस्य व्याख्याय उप्संगारे वर्तते तथा ही त्रिलोचन गुरून नीत मारगान मुगमनोन मुखई ही यथा मानम यथा वस्तु व्याख्यातम इदमी द्रिशं अन्यत्रापी अर्षे ग्रंथश्य उल्लेखा वर्तते एते ग्रंथाह प्राचीन अन्यायश्य वर्तते आचार्य वाचस्पति मिश्रश्य तात्परे टीको परी आचार्य उधय नहा परिशुद्धी नामकम टीका ग्रंथम प्रनीतवान इवंचा बहुद्धानाम मत्प्रतिकाराय बहुद स्वतंत्र ग्रंथव अपि प्रनीतवान आत्मतत्त विवेका न्यायकुसमांजलिष्च न्यायकुसमांजलव नईकाह तीकाह प्रकासिताह संति तेशु वरत राजश्य बोधिनी दिवाकर उपाध्याय उष्य परिमलह भर्दमान उष्य प्रकाश्य रगुनात्सिरो मनेह दीधितिही शंकर्मिश्य आमोधाह आत्मतत्त विवेके अनात्मवाधि बउध्धानाम सुन्य वाधाधि मतानाम निराकरणम कृतवान अयमाचार्य हा अदेव अयंग्रंथाह बउध्धाधिकार नामनापी प्रशिध्धाह वरतते। अश्य ग्रंथास्य नईके व्याख्या ग्रंथाह संती तथाही नियाय सूत्रस्य पंचमाध्यायो परी एकम स्वतंत्रम नियाय परिशिष्ट नामकम व्याख्या ग्रंथाम अपी प्रितवान केशू नियाय कुसमांजलिह एते साम प्रतिष्धिताह ग्रंथाह वरतते। तत्र अचार्य उधायनह अनिश्वर्वादम निराकृत्य शयुप्तिकं अनुमान प्रमानेन ईश्वर्वादम इस्थापित्वान। तथा ही कार्य योजन धृत्यादे है पदात प्रत्याईत हस्तुते है वाक्यात संख्या विशेसाच्चा साध्यो वीश्व विदव्यय आहां। तत्र आजार्य ही उक्तम यथा घड रूपश्य कार्यश्य कस्चित करता भवती तथाईव जगत रूपश्य कार्यश्या पी कस्चित करता वर्तते सच करता इश्वरह एवा अन्यत प्रलया नंतरम जगत स्रिष्टय परमानुसु संयोगा भवती सचसंयोगा स्चेतन सापेक्षा भवती परमानुसंयोगा स्रिष्टी आरभ्यते परमानुसु संयोग चेतनम बिन नईवभवितु मरती अता हा परमानुसु संयोगाय कस्चित चेतनस्य इश्वरस्य अ पुनस्या जगता कस्चित स्र सस्टा कस्चित विनाश कहा आवस्य कहा, सच विनाश कहा ईश्वर एव भवित्व मराती अन्या ना पुनस्या बेदस्य प्रामान्यम अपी तदैव सिध्यती यदा इश्वरस्य प्रामान्यम सिध्येत इश्वरात निश्वशिता बेदाह अताह इश्वरा अस्ति शुरुतव अपी इस्वरस्य प्रतिपादनं बर्थते अताह इस्वरस्य अस्तित्वं अवश्य में अंगिकेर्थभ्यं भवती हित्यत्र नास्ति संसे हा न्याय कुस्मान जलहु वर्धमान्श्य न्याय निवंध प्रकाशह तदु परि संकरमिस्रश्य न्याय तात्पर्यमंण बफी न्याय दर्षन अश्य साहित्यश्य सोभाम भर्धयति न्याय दर्शन साहित्यश्य विकाश शामानेतया दुविधा दृष्यते प्रथमता न्याय शूत्रश्य भाष्य वार्तिक क्रमेन यत्र सास्त्रा नाम गांभीर्यम, सास्क्रिय शिद्धान्ता नाम संरक्षणम, संवर्धनम, प्रतिपक्षी नाम मतनिराकरणम चा वर्तते सास्त्रांतरिये शिद्धान्ता नाम संक्रमनमपी तत्र भवती यदा सास्त्रिये शिद्धान्ता नाम गामभीर्येन शास्त्रिये शिद्धान्ता नाम आकलनम अध्यनम परिज्ञानम दुसकरम भवती तदा दुतिया क्रमह आरप्धा भवती यत्र क्रमे सास्त्री सिद्धांता नाम सरल रित्या विवेश नम भवति परिणाम तह बृत्ति साहित्या नाम रचन तीका प्रटीका नाम रचन जाता अत्र बृत्ति साहित्ये संख्षेपेण सूत्रार्थ विवेश नम भरतते सिद्धान्ता नामचा परिचयात्मकेन निरूपणेन ग्रंथा नाम प्रणयनं भवति यद्य पी बृत्ति साहित्य वक्तब्य विश्यानाम उपेक्षापी आचारेही नकृता तथापी इचारस्य गामभीर्यम बिहाय संच्य पेनेव सरल रित्याईव सास्त्री सित्धांता नाम विवेचनं विहितं परिणामता हा बृत्ती साहित्यम अधिकम लोक प्रियम जातं संप्रति न्यायदर्शनष्य चत्वार इंसत संख्यकाह बृत्ती ग्रंथाह तेशाम उल्लेखा संस्क्रित साहित्ये न्याय दर्शनस्य साहित्ये प्राप्यते काव्य मीमांशायाम वित्ते हे इत्थम लक्षणम कृतम सकल सार्विवरणम वित्ति ही इती अस्तु न्याय सिद्धान्त दीपस्य आरंभे न्याय सिद्धान्त दीपह आचार्य सस्धरो पाध्यायेन विरिचितह वर्तते अश्मिन न्याय सिद्धान्त दीपस्य आरंभे एव आचार्येन उप्तम वर्तते प्रतिपक्षी नाम सिद्धान्त रूपम तमम अपरित्य ग अर्थात न्याय शिद्धान्त दीप अपी न्याय दर्शनस्य अत्यंत्यमेव महत्वपूर्णा ग्रंथा वर्तते तत्र ग्रंथकारह अश्य ग्रंथश्य महात्मयम प्रकाशितं वर्तते न्याय सूत्रस्य पंचमात ध्याय स्यापी स्वतंत्र वृत्ति ही परिशिष्ट र घंगेसोपः ध्यायस्य आविर भावखता तत्र आचारे गंगेशु नयायदर्शना एकमि नुतन मार्गं प्रदर्शित्वान अनैन नयायच आश्त्रिय प्रदार्था नामि नुतन दृष्ठ्या नुतन सल्य विचारह कृत्वाण। यद्यपी अस्यमार्गस्य、 अस्याह द्रिष्टेहे विचारस्य प्रमुखा प्रतिपाद्य विशेह, आसीद, प्रमाणम, परंतु, प्रसंगात न्याय सास्त्रे सर्वेशाम विश्याणां अत्रविचारह द्रस्टुम सक्यते. द्रिश्यते वा एतेशाम अमर कृते हे प्रसिद्धी वर्तते प्रमाण तत्व चिंतामनी अथवा तत्व चिंतामनी अथवा चिंतामनी इती नामना अयंग्रंथा तत्व चिंतामनी चिंतामनी वा आचार्य गंगेशो पाध्यायश्य अत्यंत अमर कृती वर्तते तत्व च चिंतामनू आचार्य पक्षधर मिश्रेन आलोक नामका टीका ग्रंथा प्रनीता, अस्य ग्रंथास्य प्रयोजन मासीत तत्तो चिंतामने प्रतिपाद्य विश्यानां विश्ता रह, अत्चा आचार्य पक्षधर मिश्रश्य शिष्या मकरंद नामका टीका ग्रंथा विरचि आचार्य रगुनाथ सिरो मनी पक्षधर मिस्रक्रित आलोक ठीकाया उपरी दीधिति नाम कम ठीका ग्रंथम प्रनेतवान। दीधिति टीका ग्रंथम प्रनेतवान। दीधिति उपरी आचार्य जग्दीश भट्टाचार्य अश्य जागदीशी नामका ठीका ग्रंथा वर्तते। प्रनेत आत्म तत्त्त विवेको परी आचार्य गंगेशो पाध्याय विरचित तत्त चिंतामन्यों परी अपी गादाधरी व्याख्या वर्तते। आचार्य गदाधर प्रनेत व्युद्पत्ति वादह सक्ति वादह इत्यादय उल्लिखनिया संति। केशव मिश्र प्रनेत तरक भासा पी अत्यांत अमेव प्रसिद्धा वर्तते। अयं ग्रन्था संप्रत्य पी विद्ध्याले एशु, महाविद्ध्याले एशु, विश्व विद्ध्याले एशुच्या पाठ्यक्रमे निहीता वर्तते। अश्य ग्रन्थास्य त्री सत्य धिकाह व्याख्या ग्रन्थाह संति। अस्ति अयम लक्षण ग्रंथा, प्राचीन, नियाय दर्षण अश्य, सर्वेशाम, स्वीकृत पदार्थानाम, लक्षण मत्र विद्यते, अश्य टीका ग्रंथेशु, बर्ध मानोपाद्यायश्य, तर्क भाषा प्रकाशा, केशव भट्टश्य, तर्क दीपिका, पंडितश्य, नियाय संग्रहा, चिन्न भट्टश्य, प्रकाशिका, गनेश दिक्षितश्य, तत्व प्रबोधिनी, विश्वनात भट्टश्य, नियाय बिलाशा, गुण रत्न मनेह, तर्क दरंगिनी, नागेश भट्टश्य, युक्ति मुक्तावली, इत्यादेया, निय नाय निबंध उद्योत नामना परिशुद्धे व्याख्यायाह प्रणयनम कृतं आचार्य दिवाकर उपाध्यायेन या उद्योत नामना ज्यायते वर्धमानुपाध्यायाह अस्योलेखा करोती न्याय तत्वालोगेपी अस्योलेखा प्राप्यते आचार्य संकर्मिश्रह इत्थम प्रतिपादयती प्रकास धर्पन उद्ध्योत कृत भी व्याख्याकृतो ज्वला तथा पियोजना मात्रम उद्धिश्यायं ममोध्यमा न्यायदर्शन साहित्यस्य विचारानंतरं न्यायदर्शनस्य प्रतिपाद्य विश्यानां विचारह क्रियते न्यायशास्त् होंकर बिवेचनं Сам प्रमाड़ प्रमेः बिवेचन रूपे्ड करतुम सक्या ते, मार्शिक गुतमाद आरभ्य गंगेश व पाध्यायात प्राक्याह अपिकृत्ि हसंती तह प्रमेः प्रधानाहसंती। गंगेशो पात ध्यायश्य कृति वर्तते तत्व चिंता मनी तदु परी येपी ग्रंथाह संती ते प्रमाण प्रधानाह संती यस्मिन ग्रंथे प्रमेय प्रधानाह विचारह संती ते प्राचीन न्याय पदवाच्याह यत्रचा प्रमाण प्रधानाह ग्रंथाह विचारह स ते नभ न्याय पदवाच्या हाहा इति ज्यायंते प्राचीन न्याय श्यभाशा सरला पदार्थविवेचनमचा श्फूलं बरत जत अहि पत् Match bibler, भाज गिवेचनम मिस्टूलंब्रत यार। इती सोड अश्पदार्थाह संती, प्रत्य क्षानुमानो पुमान सब्दाहः चत्वारी प्रमाणानी संती, अतेव अयतिही यार्था पत्या भावानाम च क्रमानत्वमत्र निराकरियते, अस्तुतावत इदानिम विशय शंगरह प्रस्टुयते. अश्मिन पाठे अश्माभी गवतम प्रभृती गंगेश पूरुवं यावत न्याय दर्शनस्य कतम उद्भवाह जाता हा कतम चा गवतम प्रवर्तित प्राचिन न्याय परंपराया हा गंगेश प्रभृती भी नूत नत्वेन नभ्य न्याय रूपेन विपरिनमिता भूत इत्येशा विकास परंपरा विचारिता अत्र निश्च प्रचम इदंवक्तुम् सक्यतेयत इशा प्राग सष्ठ सतापदीता द्वादस इश्वीयं यावत व्याख्यान परंपराया अवलंबनेन नियादर्शनस्य प्रचुरह विकासा जाता बाउद्धानाम अस्तित्वं प्रभावत्वं चा आसित अश्मिन कालखंडे शास्त्राणाम विकासाय प्रतिस्परधा अवश्य की भवती यस्मिन काले बउद्धा आसन तस्मिन काले शास्त्राणाम नियाए सास्त्रस्य वा पर्याप्त विकासा द्रिश्यते आचार्य उदयानान अंतरम प्रतिस्पर भावात न्याय दर्शन साहित्य सास्त्रश्य विकास हा तावत नहीं जात हा यथा ततह प्राक आसित अस्याह न्याय परंपरायाह प्राक काले प्रमे प्रधानत्वं नूतन काले चा प्रमान प्रधानत्वं कथम अभुवत इत्याधि विश्याह अपी अस्माभी अत्र चारिताह अताह अस्य दर्शनस्य अध्यानेन नून अमेव भवंताह लाभान विताह अभविश्यन इती विश्वशिमी सुभां भवतु धन्यवादाह नमस्कारह।